श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि कार्तिक के महीने का सोमवार किस दिन पड़ रहा है? 6 नवंबर 2023 को पड़ रहा है। और दोस्तों, ये कार्तिक का जो महीने का सोमवार होता है, ये बहुत ही बड़ा सोमवार होता है। और आज की इस वीडियो में हम आपको इस कार्तिक के महीने में पड़ने वाले इस सोमवार के दिन किए जाने वाले वो विशेष उपाय बताएंगे जिन्हें अगर आप लोग इस कार्तिक के महीने के सोमवार के दिन करते हैं तो आप भगवान से जो मांगेंगे वो आपको मिलेगा। आपके जीवन से दुख और समस्याएँ दूर होंगी, साथ ही में आपकी मनोकामनाएं भी पूर्ण होगी। तो इसीलिए इस पूरे उपायों को अच्छे से सुनिएगा, उसके बाद ही समझिएगा, उसके बाद ही करिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस कार्तिक महीने के इस सोमवार को किए जाने वाले इस पहले उपाय के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहला जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं, जो कि कार्तिक के महीने के इस सोमवार के दिन करना है, ये बहुत ही ज़्यादा विशेष और महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्योंकि इस उपाय को करने के बाद आपके घर में धन संपदा तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, साथ ही में भगवान शिव जी का भी आशीर्वाद आपके ऊपर होगा और जो भी दुख परेशानियाँ चल रही हैं उनसे भी आपको यहाँ पर छुटकारा मिलेगा। तो आपको करना क्या है वो आप ध्यान से सुनिए। देखिए, कार्तिक के महीने का जो सोमवार है वो पड़ रहा है 6 नवंबर 2023 को। तो इस दिन आप लोगों को करना क्या है, इस उपाय में आपको दो चीज़ों की आवश्यकता होगी। सबसे पहली चीज़ है दोस्तों एक बेलपत्री, है ना, और दूसरी चीज़ है दोस्तों यहाँ पर एक शमी पत्र। तो एक बेलपत्री और एक शमी पत्र सिर्फ आपको उपाय के लिए जो है पहले से तैयार करके रख लेना है। और प्रातःकाल सुबह सुबह ही आपको यह वाला उपाय करना है। कोई भी उपाय अगर आप लोग सोमवार के दिन करते हो तो उसे जितना जल्दी सुबह हो सके उतना जल्दी को करने की कोशिश किया करो, तभी आपको उस उपाय को जो करने का फल है वो बहुत जल्दी और बहुत बड़ा होकर मिलता है। तो आपको करना क्या है, आप अपने साथ भगवान शिव जी के लिए जो भी पूजन सामग्री लेकर जाना चाहें वो लेकर जा सकते हैं। बस उपाय के लिए एक बेलपत्र और एक शमी पत्र ये अलग से रखकर ज़रूर लेकर जाना, ठीक है, क्योंकि इन्हीं से जो है उपाय हम लोग करने वाले हैं। तो करना क्या है, आप प्रातःकाल सुबह सुबह शुद्ध होकर स्नान करके भगवान शिव जी के मंदिर पहुँचे। पहले आप लोग अपनी पूजन अर्चना कर लेना, पहले शिव जी पर जल चढ़ा देना, दूध लेकर आया, जो आप पूजन अर्चना करना चाहते हो सोमवार की वो पहले कर लेना। अपनी पूजन अर्चना हो जाए उसके बाद में आप लोग आकर बैठना भगवान शिव जी के पास में, ठीक है। शिव जी के पास में आकर बैठने के बाद अपना वह एक बेलपत्र और एक शमी पत्र को निकाल लेना, ठीक है। तो देखो, ये दो चीज़ें हैं, एक बेलपत्र और एक शमी पत्र। इनको आपको दो स्थानों पर चढ़ाना है और दोनों ही अलग-अलग स्थान हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बेलपत्री की, और पहले आपको बेलपत्र ही समर्पित करना है, है ना। तो अपनी वह एक बेलपत्र निकालना है, क्योंकि एक ही बेलपत्र उपयोग होगी और एक ही शमी पत्र उपयोग होगी। तो करना क्या है, अपनी एक बेलपत्र जो है आप लोग निकाल लो। उस एक बेलपत्र को आपको क्या करना है कि भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर एक माता अशोक सुंदरी जी का स्थान होता है, जो कि जलाधारी के ऊपर होता है। आप सभी लोग जानते भी होंगे, जलाधारी के बिल्कुल बीचों बीच जो स्थान होता है वो माता अशोक सुंदरी जी शिव जी की सबसे छोटी बेटी का स्थान होता है।
तो आपको करना क्या है, यह बेलपत्र को आपको सबसे पहले माता अशोक सुंदरी जी वाले स्थान पर समर्पित कर देना है, ठीक है। आप सभी लोग जानते होंगे कि जब भी हम बेलपत्र माता अशोक सुंदरी जी वाले स्थान पर समर्पित करते हैं तो बेलपत्र की डंडी का मुख किस तरफ होता है, जहाँ से जल बहता हुआ जाता है और जल नीचे गिरता है उस तरफ होता है, ठीक है। तो उस बेलपत्र की डंडी का मुख कहाँ पर हो, जलाधारी की तरफ हो। तो बस यह बेलपत्र आपको माता अशोक सुंदरी जी पर समर्पित कर देनी है। पहली बेलपत्र ये समर्पित हो गई। अब आपके पास एक शमी पत्र बचा हुआ होगा, तो अब आपको यह शमी पत्र अपना उठा लेना है, ठीक है। और अपने हाथ से, सीधे हाथ के तिली से इस शमी पत्र को आपको भगवान शिव जी पर समर्पित कर देना है। शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है आप लोगों को। अब शमी पत्र में भी डंडी होगी। अब जब हम शिव जी के ऊपर कोई चीज़ समर्पित करते हैं तो जो पत्ती का भाग होगा है होता है या जो खिला हुआ भाग होता है वो हम आगे की तरफ करके रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही होगा कि जो शमी पत्र है इसकी जो डंडी का भाग होगा वो शिवलिंग के पीछे की तरफ हो जाएगा और जो पत्तियों का भाग होगा वो आगे की तरफ हो जाएगा, ठीक है। तो जब आपने बेलपत्री को माता अशोक सुंदरी जी वाले स्थान पर समर्पित किया तो डंडी का मुख कहाँ पर किया आपने बेलपत्री का, जलाधारी की तरफ। पर जब शमीपत्र आप भगवान शिव जी पर समर्पित करेंगे तो शमीपत्र का जो डंडी का मुख है वो शिवलिंग के पीछे होना चाहिए, ठीक है, मतलब पीछे की तरफ होना चाहिए। और जैसे ही आप लोग ये बेलपत्र और ये शमीपत्र इन दोनों स्थानों पर समर्पित कर देते हैं, उसके बाद भगवान से हाथ जोड़ के आपको प्रार्थना करना है। जिस मनोकामना के लिए आप यह उपाय कर रहे हैं, जिस दुख और समस्या को दूर करने के लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, भगवान से आपको उसके लिए विनती करनी है, उनसे प्रार्थना करनी है। आप विश्वास मानना कि इस कार्तिक के महीने के इस सोमवार के दिन अगर आपने ये वाला उपाय किया तो आपको भगवान से कुछ बोलने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको बिना मांगे सब कुछ मिलेगा, बिना मांगे बिना बोले आपकी दुख और समस्याएं दूर होंगी, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ा उपाय है कार्तिक के महीने के सोमवार का, जो कि हमने आपको सबसे पहले बता दिया है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय के बारे में। तो दोस्तों ये जो दूसरा वाला उपाय है, ये अगर आप लोग इस कार्तिक के महीने के सोमवार के दिन रात्रि में समय कर लेते हैं तो आपके घर में अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके शरीर में बहुत ज़्यादा रोग और बीमारी है या बहुत वो बहुत ज़्यादा बीमार पड़ा हुआ है, ठीक है, या वो अस्पताल में भर्ती है और आप चाह रहे हैं कि भाई वो जल्द से जल्द घर पर आ जाए, है ना, आपको बहुत बुरा लग रहा है, तो भाई यह वाला उपाय इस कार्तिक के महीने के सोमवार को रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ज़रूर कर लेना। यह उपाय पंडित जी ने बहुत पहले बताया है, पर यह उपाय इतना ज़्यादा अच्छा है कि आप कई सारे लोगों को इस उपाय के बारे में पता नहीं है। तो ये उपाय जो है आपके शरीर से रोग और बीमारी को दूर कर देता है, या कोई अगर अस्पताल में भी भर्ती होता है तो वो घर पर आ जाता है, ठीक है, मतलब घर से रोग और बीमारियों को दूर करता है ये वाला उपाय। पर इस उपाय को करने का सिर्फ एक समय है जो कि है रात्रि को नौ बजकर पंद्रह मिनट। सिर्फ इसी समय पर आपको यह उपाय करना है, इसके अलावा ना आगे करना है ना पीछे करना है ना। और इस उपाय को जो करने का स्थान है वो है आपके घर का मंदिर। आपके घर में अगर शिवलिंग है तो आप वहाँ पर भी ये उपाय कर सकते हैं, या अगर आप भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर ये उपाय कर सकते हैं तो वहाँ पर भी कर सकते हैं, क्योंकि रात्रि को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ही होगा। तो कार्तिक के महीने के सोमवार को रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर का ये उपाय है। और इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले आपको एक लोटा शुद्ध जल जो है तैयार करना पड़ेगा। उस एक लोटे शुद्ध जल के अंदर आपको डालना पड़ेगा आंवला, ठीक है। आंवला यहाँ पर बहुत विशेष और महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी जो है जल में चमत्कार है, इसी आंवले के जल में चमत्कार है। तो यहाँ पर आपको आंवले का जल तैयार करना है। अब आंवले का जल कैसे तैयार करोगे? देखो, या तो अगर आपको एक आंवला मिल जाए, ताज़ा आंवला मिल जाए, तो उस आंवले को लेना और उसको जो है थोड़े टुकड़ों में काट लेना। काटने के बाद उस आंवले के टुकड़े को आप जल के अंदर डाल देना, तो ये आपका आंवले का जल तैयार हो गया। आंवला ना मिले तो भाई आप लोग आंवले की, अगर आपके घर के आसपास आंवले का पेड़ भी लगा हुआ है ना, तो आप आंवले की जो पत्तियाँ होती हैं उन आंवले की पत्तियों को तोड़कर उस जल के अंदर डाल देना, वो भी आंवले का जल मान्य हो जाएगा, ठीक है। या अगर आपको ये भी नहीं मिल रहा है तो बाज़ार में जो सूखा आंवला आता है या जो भी एक सूखा आंवला होता है, उस सूखे आंवले के कुछ भाग भी अगर आपको मिल जाता है तो वो भी अगर आप इस जल में डालेंगे तो भी ये आपका आंवले का जल बन जाएगा। पर होना वो आंवले का जल ही चाहिए। ये तीन तरीके हैं, तीन तरीके से आप आंवले का जल बना सकते हो, है ना। तो रात्रि को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आपका ये जल तैयार होना चाहिए। और अगर घर में ये उपाय कर रहे हैं तो घर में आपको शिवलिंग के पास में या अपने मंदिर के सामने बैठ जाना चाहिए, और या शिव जी के मंदिर जा रहे हैं तो वहाँ पर जाकर आप ये उपाय कर सकते हैं। करना मात्र ये है कि आप लोगों को इस आंवले के जल को उस व्यक्ति के नाम से जो व्यक्ति रोग और बीमारी से ग्रसित है या मंद यहाँ पर जो है अस्पताल में भर्ती है, उसके नाम से आपको इस जल को भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है। शिव जी का इस आंवले के जल से अभिषेक कर देना है, ठीक है। घर में भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए सबसे अच्छी बात यह है, घर में जो आपकी शिवलिंग है उसके ऊपर भी आप इस आंवले के जल को समर्पित कर सकते हैं उस व्यक्ति के नाम से, ठीक है। और मंदिर में करोगे तो भी और अच्छी बात है, मंदिर में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर उपाय सिर्फ रात्रि को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ही होगा, इसके अलावा और कभी नहीं होगा। आप कर किसी भी दिन कर सकते हैं, पर कार्तिक के महीने का जो सोमवार है इस दिन रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आपको ये वाला उपाय करना है। शरीर से रोग और बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसी कार्तिक के महीने के सोमवार के दिन किए जाने वाला तीन दीपक वाला सबसे बड़ा उपाय। क्योंकि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि सोमवार का जो दिन होता है वो भगवान शिव जी को बहुत ज़्यादा प्रिय होता है, और सोमवार के दिन तीन दीपक वाला उपाय अगर जो व्यक्ति भी करता है ना, उसको कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं होती, उसे बिना मांगे सब कुछ मिलता है ना। तो तीन दीपक वाला उपाय तो आप सभी लोग जानते हैं, तीन स्थानों पर हमें ये दीपक लगाने होते हैं। और सीधी सी बात यह है कि तीन वृक्षों के नीचे हमें ये दीपक लगाने होते हैं ना। तो सबसे पहली चीज़ हमें जो है ये जो उपाय है ये शाम के समय प्रदोष काल में करना होता है, जो कि सोमवार के दिन ही किया जाता है, इसके अलावा और कभी नहीं किया जाता है, ठीक है। तो सोमवार के इस कार्तिक के महीने के सोमवार के दिन शाम के समय प्रदोष काल में आपको तीन आटे के दीपक तैयार करने, जिनके अंदर आप लोग रखेंगे गोल बाती, क्योंकि भगवान शिव जी के लिए गोल बाती का ही प्रयोग किया जाता है। तो तीन आटे के दीपक तैयार करके गोल बाती रख के उनके अंदर शुद्ध देसी गाय का घी आपको डाल लेना है। डालने के बाद ये आपके तीन घी के दीपक तैयार हो जाएंगे, है ना। तीन घी के दीपक को तैयार करने के बाद इन्हें आपको तीन वृक्षों के नीचे जाकर लगा कर आना है, ठीक है। अब वो तीन वृक्ष कौन-कौन से हैं वो हम आपको बताते हैं। अगर आप लोगों के घर के आसपास ये तीन वृक्ष नहीं हैं तो फिर आप ये उपाय नहीं कर पाएंगे, इसीलिए भले ही घर से थोड़ा दूर भी अगर मतलब वृक्ष है तो आप वहाँ पर जाकर ये वाले उपाय करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, पर ज़्यादा दूर है तो फिर इस उपाय को आप ना करें, ठीक है, क्योंकि तीन वृक्ष जो है ये आपके घर के आसपास होने चाहिए। वैसे ज़्यादातर लोगों के घर के आसपास ये वृक्ष मिल जाते हैं। तो करना क्या है, देखो तीन दीपक आपको घर से तैयार करने हैं, जलाना नहीं है, जलाना वहीं पर जाकर है जहाँ पर आपको ये दिया दीपक रखना है। तो सबसे पहला दीपक आप लोग लेकर जाओगे यहाँ पर, कहाँ पर, बेलपत्री के वृक्ष के नीचे। कब जाओगे? शाम के समय प्रदोष काल में ही, है ना, सोमवार के दिन, वो भी इस कार्तिक के महीने के।
तो आप पहले बेलपत्री के वृक्ष के नीचे पहुंचोगे, वहाँ पर जाकर अब अपना पहला दीपक जलाओगे, तीनों नहीं जलाओगे, पहला अपना पहले ही दीपक जलाओगे, पहला दीपक जलाकर बेलपत्री के वृक्ष के नीचे रख दोगे, झोली फैलाकर जो मांगना हो, धन की समस्या हो या जो भी आप भगवान शिव जी से बोलना चाहें, माता पार्वती जी से बोलना चाहें, वो बोलकर प्रार्थना करके, झोली फैलाकर प्रार्थना करके आप लोग वहाँ से आ जाएँ। पहला दीपक आपका लग गया। दूसरा दीपक आप लोग लेकर जाओगे यहाँ पर पीपल के वृक्ष के नीचे, ठीक है। पहला आपने बेलपत्री के वृक्ष के नीचे लगाया, दूसरा पीपल के वृक्ष के नीचे जाना, वहाँ पर जाकर इस दीपक को जलाना, दीपक को जलाने के बाद इस तीसरे दूसरे दीपक को भी आप लोग जला देना और जलाने से के बाद भगवान से प्रार्थना कर लेना, ठीक है। और दीपक जलाने के बाद आप लोगों को क्या करना है कि भगवान से प्रार्थना ज़रूर करना है और झोली ज़रूर फैलाना है, ठीक है। फिर दूसरा आपका दीपक भी लग गया। अब तीसरी जो स्थान है वो है हमारा आंवले का वृक्ष, है ना। तो तीसरा जो स्थान रहेगा वो आंवले के वृक्ष के नीचे आप लोगों को जाना है और वहाँ पर जाकर अपना तीसरा दीपक जो है जला देना है और जलाकर जो है भगवान से प्रार्थना करना है झोली फैलाकर, है ना। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये जो तीन दीपक आप लोग लगा रहे हैं ये सभी बड़े वृक्षों के नीचे लगाने हैं। तो बस दोस्तों यहाँ पर यह वाला उपाय भी पूर्ण हो जाता है। ये वाला उपाय आप ज़रूर करके देख सकते हैं। तीन वृक्षों के नीचे ही आपको ये दीपक लगाने हैं और कहीं पर नहीं लगाने। चलिए दोस्तों एक आखिरी उपाय के बारे में और बात करते हैं, जो कि जो व्यक्ति जिस मनोकामना के साथ में अपना इस कार्तिक के महीने के सोमवार के दिन यह वाला उपाय करेगा ना, उसकी वह मनोकामना ज़रूर पूर्ण होगी, जो कि है दोस्तों 108 सामग्री वाला उपाय। दोस्तों सबसे पहले आप लोग ये समझ लीजिए कि 108 सामग्री वाला जो उपाय है ना, ये इतना ज़्यादा मतलब कारगर है कि इस उपाय को जो भी व्यक्ति करता है उसकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो इस उपाय में करना मात्र ये होता है कि आपको अपने घर से 108 चावल के दाने गिनकर लेकर जाने होते हैं, वो भी इस कार्तिक के महीने के सोमवार के दिन प्रातःकाल सुबह सुबह जो भी आप अपनी पूजन सामग्री लेकर जाना चाहें वो लेकर जा सकते हैं। पहले अपनी पूजन अर्चना कर लीजिए, उसके बाद में भगवान शिव जी के पास में बैठिए, अपने 108 चावल के दाने निकाल कर, ठीक है, घर से गिनकर लेकर जाइएगा और भगवान शिव जी के मंदिर में जो है आप लेकर बैठ जाइएगा। अब इन 108 चावल के दानों को आपको एक एक करके भगवान शिव जी पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर जो है समर्पित यहाँ पर करना है, ठीक है। एक दाना चढ़ाओगे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलोगे, दूसरा चढ़ाओगे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलोगे। इस प्रकार से आपको पूरे 108 चावल के दाने चढ़ाते समय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना है। और जैसे ही एक आखिरी वाला 108वां चावल का दाना होगा ना, तो उस चावल का दाना को चढ़ाते समय आपको भगवान शिव जी से अपनी मनोकामना बोल देनी है। अब हमने आपको 108 सामग्री बोला है तो 108 चावल के दाने भी आप लोग ले सकते हैं, 108 बेलपत्रे भी ले सकते हैं, 108 सरसों के फूल भी ले सकते हैं, गुलाब के फूल भी ले सकते हैं, हरे मूंग के दाने भी ले सकते हैं, जो आपको आसानी से मिल जाए। तो जो आपकी 108वीं सामग्री होगी उसको चढ़ाते समय भगवान शिव जी का नाम जाप करते हुए आप लोग अपनी मनोकामना बोल देना, आपकी वह मनोकामना ज़रूर पूर्ण होगी। अब यह उपाय हो सकता है आपने पहले भी सुने हो, पर कार्तिक के इस सोमवार के दिन यह उपाय करने का आपको फल बहुत जल्दी और बहुत बड़ा होकर मिलेगा। बाकी दोस्तों उपाय करने में कोई भी दिक्कत समस्या आती है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम।